हेलो एवरीवन, कैसे हो बच्चों आप सब लोग? तो आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। बेटा इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ काउंसलिंग के बारे में बहुत ज़रूरी इन्फॉर्मेशन। क्या है काउंसलिंग के बारे में ज़रूरी इन्फॉर्मेशन? तो अभी तक बच्चा लास्ट ईयर तक आपका क्या हो रहा था कि लास्ट ईयर तक जो है आपका एमसीसी आपकी नीट की काउंसलिंग कराती थी और आपका एडमिशन एमबीबीएस सीट के लिए होता था, जिसमें आपका क्या होता था कि एमसीसी के थ्रू आप ऑल इंडिया कोटा के लिए जो है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करते थे और स्टेट कोटा की काउंसलिंग में आप अलग से पार्टिसिपेट करते थे। उस प्रोसेस में क्या था बच्चा कि एक ही बच्चा जो था एक ही समय पर ऑल इंडिया कोटा के हिसाब से भी अपनी एक सीट जो है रिजर्व कर लेता था, फिक्स कर देता था, लॉक कर देता था, और दूसरा जो है स्टेट कोटा से भी वो जो है अपनी सीट को फिक्स कर देता था। अब एक बच्चा एक से ज़्यादा सीट को जो है फिक्स कर पाता था। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन के लिए अभी जो है, जो है भोपाल में है न्यूज़ आई है ये, और न्यूज़ कुछ इस तरीके से है कि इस बार जो काउंसलिंग की प्रोसेस है उसमें चेंजेस लाने की कोशिश की जा रही है। तो सरकार की जो है कोशिश ये रहेगी बेटा कि जो बच्चा एक से ज़्यादा सीट फिक्स कर देता था और किसी अन्य विद्यार्थी को वो सीट अवेलेबल नहीं हो पाती थी, जैसे अगर कोई एक्स वाई जेड बच्चा है, ठीक है, उसके कोई मार्क्स आए हैं, उसने बच्चा एम सी सी की वेबसाइट पर जाकर, मेडिकल काउंसिलिंग कमेटी की वेबसाइट होती है, उस पर ऑल इंडिया कोटा के लिए उसने जो है रजिस्ट्रेशन किया और उस बच्चे का जो है वहाँ पर उसको सीट मिल गई किसी गवर्नमेंट कॉलेज में ऑल इंडिया कोटा के हिसाब से। नेक्स्ट वही बच्चा जो है स्टेट कोटा के हिसाब से भी अपना रजिस्ट्रेशन करता था और स्टेट कोटा काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करता था और अपनी एक सीट को उसी टाइम फिक्स कर लेता था। अब किसी और बच्चे के लिए तो वो दोनों सीटें जो है बच्चा वो अब अवेलेबल नहीं है। अब एक ही बच्चा एक समय पर दो सीटों को ऑक्यूपाई कर रहा है, ठीक है, हालाँकि बाद में वो बच्चा एक ही सीट लेगा, लेकिन उस पर्टिकुलर टाइम पर वो सीट किसी और बच्चे के लिए अवेलेबल नहीं हो पाती है। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढा है कि अब ऐसा कराया जाए कि जितनी भी स्टेट कोटा की सीटें हैं उनको भी ऑल, ऑल इंडिया कोटा की सीटों में ही कन्वर्ट किया जाए और अब काउंसलिंग जो है वो सिर्फ एमसीसी के द्वारा कराई जाए, स्टेट कोटा की अलग से काउंसलिंग ना हो। इस तरीके की न्यूज़ आई है बेटा। अब आप लोगों का क्या ओपिनियन है, ऐसा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। जैसे ही कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन इसके रिगार्डिंग आता है, अभी तक मेडिकल काउंसिल ऑफ कमेटी की तरफ से, एमसीसी की तरफ से इसके रिगार्डिंग कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है कि इस बार जो है काउंसलिंग इस तरीके से होगी, बट न्यूज़पेपर में, भोपाल न्यूज़पेपर में ये न्यूज़ आई है। तो इस न्यूज़ में अब सरकार क्या कदम उठाती है या नहीं उठाती है, या फिर पहले की तरह ही आपकी काउंसलिंग होगी, इसकी अपडेट्स आपको मेरी साइड से मिल जाएगी जल्दी ही, जैसे ही कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। केमिस्ट्री का पूरा सिलेबस, ठीक है, neet2024 के लिए मैं करा रही हूँ। आप हिंदी मीडियम में, इंग्लिश मीडियम में है, बायलिंगुअल मैं आपको पढ़ाऊंगी। डेली मॉर्निंग सुबह 11 बजे मेरी क्लास होगी, ठीक है, और शाम को 6 बजे, दो क्लासेस पर डे आपको मिलेंगी। 11 बजे वाले सेशन में हम डिस्कस करेंगे कोई ऐसा चैप्टर जो क्लास ट्वेल्थ का होगा, और जो शाम 6 बजे क्लास होगी उसमें हम क्लास इलेवेंथ का चैप्टर डिस्कस करेंगे। अभी तक मैं सॉल्यूशन और बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ केमिस्ट्री करा चुकी हूँ, ठीक है, और आज शाम 6 बजे बच्चा मैं शुरू कर रही हूँ चैप्टर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का केमिकल बॉन्डिंग, जो कि है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर। तो सभी बच्चे चैनल से जुड़े, सब्सक्राइब करें। पीडीएफ आपको क्लास के जस्ट बाद टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कराई जाएगी, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हर क्लास में मिलेगा, ठीक है। तो आप।